Welcome to online and offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज जो मैं इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये शेयर करना ज़रूरी है, यानी आईटीआई वाले बच्चों को ये इन्फॉर्मेशन होना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस इन्फॉर्मेशन से related जो भी जानकारी है उससे अनअवेयर है। इसलिए I thought कि मैं वीडियो बना दूं और आप लोगों को अवेयर कर दूं, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स भी मेरे पास आ रहे थे। देखो भाई, कुछ समय पहले आप लोगों के लिए मैं वीडियो लेकर आ गया था, ऐसे ही टॉपिक पर मैंने बहुत सारी चीज़ें क्लियर की थी, फिर भी आप लोगों के माइंड में डाउट है, I thought कि ज़रूरी है आप लोगों के डाउट क्लियर करना, तो मैं कर देता हूँ। यहाँ पर आपको पता है कि इस अप्रेंटिसशिप पोर्टल को थोड़ी चीज़ों के लिए रोक दिया गया, जो नए रजिस्ट्रेशन है मना कर दिया गया बच्चों की कि आप लोगों को इस पर रजिस्ट्रेशन नहीं करना। बाकी के बच्चे जो है पुराने वाले, उनका जो रजिस्ट्रेशन हो रखा है वो के उसे जो है करे रहने दे, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो भाई देखो, यहाँ पर आपको बता दूँ, इन्होंने साफ साफ यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि जो 108 अप्रेंटिसशिप वाले, मतलब A I T T, A I T T एक सौ आठ है, एक सौ नौ है और एक सौ दस है, चाहे एक सौ दस का पहला राउंड हो चाहे दूसरा राउंड हो। यहाँ पर इन्होंने बोला है हम इन्हीं बच्चों को, खाली इन्हीं बच्चों को इस पोर्टल पे एंटरटेन करेंगे, यानी एंटरटेन मीन्स इन बच्चों को यहाँ पर ही देखा जाएगा। लेकिन जो पुराने हैं, जो 31 अक्टूबर 2019 के बाद के, वो बच्चे सारे के सारे नए पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। और मैंने आप लोगों को बता दिया था कि कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। और बाकी जो पुराने बच्चे हैं उनको रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि 108, 109 और 110 AITT वाले बच्चे जो है यहीं पर स्थिर रहेंगे, क्योंकि उनको जो है सारा काम यहीं पर दिया जाएगा। लेकिन जो नए बच्चे हैं वो नए वाले अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं है, मैंने आपको बता दिया था। पुराने बच्चों ने अगर अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाके, जैसे मैंने आपको बताया था कि अपनी प्रोफाइल को जो है देख लिया है, अगर उनका डेटा वहाँ पे आ रहा है, तो पुराने वाले बच्चों को यानी 108, 109 और एक 110 वालों को वहाँ पर रजिस्ट्रेशन आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपको बताया था कि मेरे पास जो अपडेट आई है उसी के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। और तो यहाँ पर जो है, जो 108, 109 और 110 AITT वाले बच्चे, उनको नया रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पर। अगर प्रोफाइल आप लोगों ने चेक कर ली है तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि आपका डेटा वहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप लोगों ने गलती से रजिस्ट्रेशन कर दिया, आप सोच रहे हैं कि गलती से हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं होगी आप लोगों को, ठीक है। और आपको पता है 110 AITT के एग्ज़ाम होने वाले हैं और मैं जल्द से जल्द आप लोगों के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्विज़ लेकर आने वाला हूँ। और मैंने जो है आप लोगों के लिए एप्लीकेशन भी जनरेट कर दिया, बस अभी जो है थोड़ा सा बेटा वर्जन है। सो जैसे ही वो ओपन होता है मैं आप लोगों को वीडियो बना के दे दूंगा और जो भी आप लोगों का सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, जो पॉसिबिलिटी रहती है एग्ज़ाम में आने की अप्रेंटिसशिप के, वो जो है आप लोगों के लिए जनरेट हो रहे हैं। धीरे धीरे करके जैसे ही पूरा का पूरा जनरेट हो जाएगा उस पर वीडियो बना देंगे और फिर जो है आप वहाँ से जाकर वो अप्रेंटिसशिप के सिलेबस के अकॉर्डिंग वो क्विज अटेंड कर सकते हैं और अपनी जांच पड़ताल कर सकते हैं कि आप कितने पानी में, कितनी आपने तैयारी करी है, आप अप्रेंटिसशिप का एग्ज़ाम क्लियर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो ये सिलेबस को देखकर जो है हमने सारा का सारा जनरेट किया है और जल्द से जल्द हम कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को पता चल जाए, वो आप लोगों को हम सिलेबस के अकॉर्डिंग वो जो क्विज़ है वो जो है प्रोवाइड करवा दें। इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं एक और पोर्टल पर जो N C V T M I S वाला है। ये तो सबके लिए कॉमन ही है N C V T M I S वाला। ये सेशन टर्मिनेटेड हो गया, एक बार मैं दोबारा ऑन कर लेता हूँ इसको। उसके बाद भाई आपको बता दूँ, जो बच्चे 2020-21 में एडमिशन लेना चाहते हैं, इन्होंने साफ साफ यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि आप लोगों के पास एक रिलीवेंट मेल आईडी, एक रिलीवेंट कॉन्टैक्ट नंबर और एक जो है आप लोगों का आधार नंबर आपके पास होना चाहिए, वरना एडमिशन के टाइम पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। एक और चीज़, यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस जो है आप लोगों के लिए चला रखी है, जो आप लोगों की निमी पैटर्न के अकॉर्डिंग, और जो है यहाँ पर जो भी आपके इंस्टीट्यूट से क्लासेस आप लोगों को दे रहे हैं, स्किल इंडिया के थ्रू आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है। कुछ कोर्सेज भी स्किल इंडिया ने आप लोगों के लिए जनरेट किया, आई होप कि वो आप लोगों ने पढ़ लिए होंगे। सो इस तरीके की चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड की जा रही है। और यहाँ पर आप लोगों को जूम का एक लिंक, इनवाइट लिंक भी दे रखा है इन्होंने। अभी आप ये लाइन देखेंगे आगे बढ़ेगी तो आपको दिख जाएगा अपने अपने फ़ोन में, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी, आई थॉट कि आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। और जो अप्रेंटिसशिप के सिलेबस के अकॉर्डिंग हम आप लोगों के लिए क्विज़ लेकर आ रहे हैं वो उसे देना ना भूलें, जल्द से जल्द आप लोगों को मिल जाएगी। But give us some time because teacher जो है उस पर काम कर रहे हैं। हम नहीं चाहते कि हमारी तरफ से कोई गलती हो और आप लोगों को एक्यूरेट चीज़ सिलेबस के अकॉर्डिंग मिल जाए। और बाकी धन्यवाद, बस और कुछ नहीं है। Thank you so much, keep in touch. Channel को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाली अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और दोस्तों के साथ वीडियोस को इसी तरीके से शेयर करते रहना।